बहुत लोग भाई कंफ्यूजन में रहते हैं कि मैट्रिक के जब परीक्षा देंगे तो मैट्रिक में कितना नंबर रहेगा तो हम आर्मी जीडी की भर्ती देख सकते हैं। तो आप लोग के बता दें कि मैट्रिक के आप जो भी भाई परीक्षा देने वाला है तो आप लोग अच्छे से मन लगा के पढ़िए, क्योंकि हर एक विषय में आपको तैंतीस तैंतीस नंबर चाहिए। यदि आर्मी के लिए जीडी आपका जीडी का हाइट है तो हर एक विषय में तैंतीस तैंतीस नंबर चाहिए। तो हर एक विषय में आपका तैंतीस तैंतीस नंबर रहेगा तब जीडी के फॉर्म भरा सकता है, नहीं तो नहीं भरा सकता है। और क्लर्क के लिए जो भी भाई है उसके लिए भी बता देना चाहता हूँ, मैट्रिक में आपका कोई डिवीज़न है फर्स्ट सेकंड थर्ड, उससे कोई मतलब नहीं है। यदि आप क्लर्क देखना चाहते हैं, क्लर्क का हाइट है तो तो आपको इंटर में हर एक विषय में पचास नंबर और साठ परसेंटेज चाहिए। आपको साइंस चाहिए, आर्ट्स रहेगा तो नहीं भराएगा, साइंस आपको चाहिए। तो आप लोग भाई जो भी इंटर के परीक्षा देने वाला है, क्लर्क्स है, तो आप लोग भैया मन लगा के पढ़िए। उसके बाद हाँ इतना नंबर कबारिए, फर्स्ट डिवीज़न भी चाहिए क्लर्क में, नंबर करिए, उसके बाद दौड़िए। उसके बाद आपका भाई साथ में है, है दौड़ के लिए टेंशन मत लेना भाई, क्योंकि हम हैं। और और ये भी बता देना चाहता है कि जो भी भाई कोई इंटर मैट्रिक की परीक्षा दे चुका है, उसका नंबर मैट्रिक में कम है, तो वो तो भाई के सपना बर्बाद हो जाएगा। तो पर सपना बर्बाद नहीं होगा, उसका एक और उपाय है कि आप ओपन बोर्ड से परीक्षा दीजिए। बिहार में ओपन ओपन बोर्ड बिहार में पड़ता है, वो बिहार के थी है, तो ओपन बोर्ड से परीक्षा दीजिए। और ओपन बोर्ड में मतलब बहुत अच्छा खासा नंबर कबरता है, आप हर एक विषय में इतना इतना ले ले आइएगा, आपका अंदर उतना काबिल है ले ले आइएगा। और फिर रेगुलर से यदि मैट्रिक में जिसका नंबर कम है देंगे तो क्योंकि समय ज़्यादा लगेगा। ओपन बोर्ड वाला शायद साल में दो बार कि तीन बार भराता है और एक महीना के बाद की रिजल्ट भी आ जाता है। तो आप ओपन बोर्ड से परीक्षा दीजिए, आप फिर आर्मी के भर्ती दीजिए, क्योंकि ओपन बहुत लोग ये भी कंफ्यूज है कि ओपन बोर्ड चलता है कि नहीं आर्मी में। कैसे कि भैया हम पता लगा चुके हैं ओपन बोर्ड आर्मी में चलता है। ओपन बोर्ड से बहुत लड़के फिट हैं। कई लड़के से हम पता किए कि भाई ओपन बोर्ड चलता है कि नहीं, तो बोलता है कि चलता ही नहीं भैया, हम कई लड़के भी फिट है। अब की पारी भी ओपन बोर्ड से जो अभी तक परीक्षा नहीं हुआ है आर्मी का, तो उनमें भी ओपन बोर्ड से बहुत लड़का भर के गए थे, तो वो भी लोग फिट है। आ, जिसका मैट्रिक में नंबर कम है ओपन बोर्ड से दे दिया। और कलर के भी बता देते हैं कि जिस भाई का इंटर में नंबर कम है, जिसे हर एक विषय में पचास नहीं है और साठ परसेंटेज नहीं है, फर्स्ट डिवीज़न नहीं है, तो उतना चाहिए। तो आप लोग भी ओपन बोर्ड से परीक्षा दीजिए और आर्मी के भर्ती देखिए। और कोई भी दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, उसका जवाब देंगे, या कॉल की करके मेरे से पूछिए। हम हम भाई देखिए, अपने के लिए तो सब जीता है, अपने के लिए गरु माल कुत्ता, मतलब कोई भी अपने के लिए जीता है, बाकी दूसरे के लिए कोई नहीं जीता है। उसमें है जीता है दूसरे के लिए बहुत कम जीता है हमारे फौजी भाई।
क्योंकि अपना जान दाव पर लगा कर वहाँ पर बॉर्डर पर हम लोग के रक्षा कर रहे हैं, तो दूसरे के लिए वो जी रहा है। हम लोग को बहुत लोग है तो अपने के लिए एक गरीब के दूसरा कोई भला करने वाला नहीं है। बाकी उन फौजी भाइयों के सलूट है, क्योंकि अपना परिवार छोड़ के अपना मतलब जानते हैं भाई, आप घर से बाहर एक महीना निकल जाइएगा ना तो घर के बहुत याद आता है। हम एक महीना इधर उधर रहे तो हमारा घर के अपना परिवार की याद रहा आ रहा था कि मतलब वीडियो कॉलिंग बात कर तो अपना परिवार अपना भी होता है। अब बस दो रोटी छुछे नमक रोटी भी खा लिए पर अपना ज़िंदगी परिवार के साथ ही बिताइए। और तो हम आप लोग से यही अपील करेंगे कि आप लोग भैया बढ़िया से जो भी है पढ़ाई लिखाई कीजिए, आप बहुत जल्दी सक्सेस होइए, क्योंकि बेरोज़गारी बहुत है। देखते हैं कि बेरोज़गारी कहाँ तक भाग जा रहा है, पर आर्मी है कि बेरोज़गारी के संस्था नहीं है। यदि आर्मी में नौकरी करना है तो अब आगे अब क्या बताएँ। और फौजी भाई के घर के जब याद आता होगा तो फौजी भाई यादें करके रह जाते, क्योंकि फौजी भाई लोग के छुट्टी नहीं मिलता है। बस उसको दो बार छुट्टी ही मिलता है, एक जब पिताजी का मृत्यु होता है तब और एक शादी में, उसके बाद फौजी भाई को छुट्टी नहीं मिलता होगा। सैल्यूट है फौजी भैया तुम लोग के, क्योंकि आज इंडियन आर्मी है तभी हमारा देश, हम लोग खेल कूद मतलब जो भी मौज मस्ती आज घूम रहे हैं। इंडियन आर्मी जहिया कुछ भी होए तो पूरा देश ख़त्म हो जाए, क्योंकि इंडियन आर्मी गर्व है। यदि सभी जो भी आर्मी के तक तैयारी करने वाला है सभी नॉर्मल परिवार से, गरीब घर से है, जैसे भी मान के चलिए तैयारी कर रहे हैं और आपके ऊपर कष्ट आ रहा है, दिक्कतें आ रहा है, तो आप घबराइए मत, क्योंकि खान सर के वीडियो देखना आपका खुद पता चल जाएगा, आपका पूरा माइंड खुल जाएगा। खान सर बोलते हैं कि जब दिक्कत कोई परेशानी आए तो घबराइए मत, क्योंकि आपका मालिक आपको जिताना चाहते हैं। तो आप घबराइए मत, आपका मालिक जिताना चाहते हैं। खान सर के वीडियो एक बार देखना, उसके बाद सारा दिमाग आपका खुल जाएगा कि हाँ खान सर क्या बता रहे हैं। खान सर के मैं हर एक वीडियो देखता हूँ। देखिए अभी कोई हम भी आर्मी की तैयारी देखिए गेहूँ काट रहे हैं अभी, देखिए ये देखिए आपको हंसुआ भी दिखा दे रहे हैं। तीन बजे से आए हैं, गेहूँ काट रहे हैं, फिर काट के अभी अनहरिया रात है, छः सात बजे चले जाएंगे। तो क्या कीजिएगा आप लोग, हम लोग किसान के बेटा है, काम नहीं करेंगे तो कहाँ से खाएंगे।
और आप लोग को ये भी बता दें कि ओपन बोर्ड से बिहार से देना परीक्षा पर यूपी बोर्ड से हम नहीं देंगे सलाह, क्योंकि यूपी बोर्ड से सलाह इसलिए नहीं देंगे क्योंकि यूपी जब बिहार में जब आर्मी के भर्ती आते हैं तो यूपी के लड़का बहुत सारे मतलब जाली डॉक्यूमेंट बनवा कर स्पोर्ट के होखो या ऐसे होखो निवास जाली इधर बनवा उना के आते हैं और भर्ती देखते हैं कि जो आर्मी के भर्ती है ना ओनली बिहार के लिए है। तो मान के चलिए आप भी बिहार के हैं, आपका निवासी भी बिहार के है, यूपी बोर्ड से परीक्षा दे रहे हैं, ठीक है दीजिएगा, पर आपको जब दौड़ाया जाएगा, आप आर्मी में जाइएगा तो यूपी यूपी बोर्ड के जितने बच्चे हैं उन लोगों का अलग लाइन बनेगा और बिहार बोर्ड के जो बच्चे हैं अलग बनेगा। क्योंकि यूपी बोर्ड में आपको थोड़ा ना चिन्ह है कि आप बिहार के निवासी है कि यूपी के निवासी है। आपको खा, खाली मार्कशीट देखे हाँ यूपी के है तो यूपी वाला के छाँट ले जाते हैं। बहुत मतलब जिसका हाइटों में हाइट में तो और खास करके जिसका ये इतना बड़ा होगा उसी के लेगा, क्योंकि यूपी बोर्ड में यूपी बोर्ड धांधली के चलते वो इतना मार रहे हैं। मान के चलो आप बिहार के है पर आपका मार्क्स कम है या यूपी में रहते हैं, यूपी से परीक्षा दिए हैं तो निकाल लेने के बाद भी बहुत कम चांस रहता है। ओनली जो ये भर्ती आता है ओनली अपना अपना राज्य के लिए, अपना अपना स्टेट के लिए, वो स्टेट के ही बंदा दौड़ते हैं। पर यूपी बोर्ड के यूपी बोर्ड के ऐसा नहीं है कि मारता नहीं, पर यूपी बोर्ड के लड़का इतना धांधली कर रहा है, पर वो भी यूपी बोर्ड के जो भी उत्तर प्रदेश के भाई है वो भी लोग क्या करें, देखते हैं कि भर्ती भी नहीं आ रहे हैं तो उन लोग के देश के सेवा करना है, उसके अंदर जुनून है भाई लोग के, तो वो भी चाहते हैं कि भाई कहीं ले भर्ती हो जाए, पर क्या कीजिएगा, नहीं चल पा रहा है भाई। जय हिंद दोस्तों, जय जवान जय किसान।